हाय गाइस, विवेक here. आज का आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Vivek Pandey Academy पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Civil Engineering के बाद, B.Tech in Civil Engineering के बाद आपके पास क्या-क्या करियर ऑप्शन है, आप उसके बाद क्या-क्या कर सकते हो, कौन सी जॉब ले सकते हैं, आपको जॉब कैसे मिलेगी, अगर आपने आईआईटी से किया है तो कितना पैकेज मिलेगा आपको, एनआईटी से अगर आप कर रहे हैं तो कितना पैकेज मिलेगा, अगर आप किसी government college, state government college से कर रहे हैं तो भी आपको कितना सैलरी मिलेगा, आपको ऑन कैंपस में कितना सैलरी मिल सकता है, ऑफ कैंपस में आपको कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ आपको मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप स्टडी क्या कर सकते हैं, आपको गवर्नमेंट जॉब इससे क्या मिल सकता है, तो सब कुछ इस वीडियो में आपको मिलना मिल जाएगा। तो अगर आप B.Tech कर रहे हैं तो भी ये वीडियो देखें, अगर आप ये B.Tech in Civil Engineering कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं या फिर करना चाहते हैं तो भी ये वीडियो ज़रूर देखेगा, क्योंकि जो B.Tech नहीं किए उनके लिए तो सबसे अच्छा है, है ये वीडियो में, और जो B.Tech कर चुके हैं उनके लिए भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो में। तो पहले हम बात करते हैं स्टडी में। तो स्टडी में दो ऑप्शन है, एक है एम टेक, एक है M B A. Master in technology M Tech के बारे में हम सबसे पहले बात करते हैं। तो अगर आपको B.Tech के बाद एम टेक करना है तो आप Civil Engineering में भी कर सकते हैं और आप चाहे तो दूसरे फील्ड में भी कर सकते हैं। एम टेक करने के लिए आपको गेट का एग्ज़ाम देना होगा, इसके थ्रू आप एम टेक कर लेंगे। पर एम टेक करने के बाद अगर आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में जाना है तो ही आप एम टेक करिए, या फिर अगर आपको एम टेक अगर करना है ये जॉब के लिए तो आप किसी अच्छे कॉलेज से करिए, नहीं तो आप अगर किसी अच्छे कॉलेज से एम टेक नहीं करेंगे तो तब तो आपको B.Tech के बाद जॉब मिला हो चाहे ना मिला हो, पर एम टेक के बाद आपको जॉब नहीं मिलेगा अगर आप अच्छे कॉलेज से नहीं किए होंगे तो। क्योंकि बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहाँ एम टेक के बाद प्लेसमेंट एम मतलब एम टेक करने के बाद प्लेसमेंट नहीं होता, B.Tech के बाद ही केवल प्लेसमेंट होता है। तो आपको ये ध्यान में रखते हुए किसी बहुत ही अच्छे कॉलेज से एम टेक करना है, क्योंकि ये आपका मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स है। अगर पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स अच्छे जगह से नहीं होता तो आपको जॉब लेने में बहुत परेशानी होती है। ऑन कै-, ऑन कैंपस में अगर प्लेसमेंट है तो ही आप उसी कॉलेज में जाइए। और सेकंड ऑप्शन है हमारा M B A master in business administrative, आप ये भी कर सकते हैं। इसे, इसे करने के लिए आपको कैट का एग्ज़ाम देना होगा, और जो इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट है जैसे आई I am, I I T, इसमें एडमिशन लेने के लिए कैट का आपको एग्ज़ाम देना होगा। और इसमें अगर आपको आई I am में एडमिशन मिल गया तो आपका twenty, twenty, twenty two twenty five lakh तक एवरेज पैकेज मिलता है। और उसके बाद हम बात करते हैं जॉब्स के बारे में। जॉब्स में आपके पास दो ऑप्शन है, पहला है प्राइवेट और दूसरा है गवर्नमेंट। तो पहले हम प्राइवेट के बारे में बात करते हैं। तो प्राइवेट आपने Civil Engineering किया है तो आपको कंस्ट्रक्शन कंपनी में ही मिलेगा, मतलब जो बिल्डिंग बनाते हैं, पुल बनाते हैं, ये सब जो भी ब्रिज, ये सब ब्रिजेस और जो भी चीज़ें बनती रहती है कंस्ट्रक्शन वर्क, उसमें आपको एज ए इंजीनियर जॉब मिलेगा।
तो आपको अगर आप ऑन कैंपस प्लेसमेंट में मतलब आपके कॉलेज में प्लेसमेंट होता है, तब तो आपको आराम से B.Tech के बाद प्लेसमेंट मिल जाएगा। पर अगर आपके कॉलेज में नहीं मिलता, तब तो आपको प्लेसमेंट के लिए मतलब जॉब के लिए बाहर जाके, कंपनी के पास जाके आपको जॉब के लिए अप्लाई करना होगा। तो आपको फिर बहुत मेहनत करनी होगी अगर आपके कॉलेज में प्लेसमेंट नहीं मिलता। पर अगर आपने B.Tech नहीं किया है तो आप उसी कॉलेज में जाइए जहाँ पर प्लेसमेंट मिलता है। अगर आप आईआईटी से हैं तो आपको, तब तो आपको कोई टेंशन ही नहीं है, तब तो आपको पंद्रह से बीस लाख का एवरेज पैकेज मिलता है वहाँ पर। मतलब हर बच्चे को दस लाख के पंद्रह लाख के आसपास तक पैकेज मिल जाता है, चाहे Civil Engineering का हो चाहे किसी भी ब्रांच का हो आईआईटीज़ में। और एनआईटी में भी वही एट टू टेन लाख तक का पैकेज मिल जाता है, सिक्स लाख के तो ऊपर ही रहता है। और अगर आप स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज से कर रहे हैं तब आपको थोड़ी परेशानी है, सैलरी आपको थोड़ी कम मिलेगी, पर आपको जॉब मिलने के चांसेस रहते हैं। स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस से भी आपको जॉब मिल जाएंगे। तो ये था जॉब के बारे में प्राइवेट में। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट जॉब में आपके पास क्या क्या ऑप्शन है। आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम दे सकते हैं और आप यूपीएससी में दो एग्ज़ाम आप दे सकते हैं, क्योंकि आपने इंजीनियरिंग की है तो आप यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विसेज का भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। और यूपीएससी जो मतलब ह्यूमैनिटीज़ वाले बच्चों के लिए होता है वो भी आप दे सकते हैं, मतलब जो ज़्यादातर बच्चे बीए के बाद देते हैं वो भी आप दे सकते हैं आईएएस बनने के लिए। और आप जो यूपीएससी ईएससी देंगे इसके बाद आप इंजीनियरिंग सर्विस कमीशन, मतलब ये जो जॉब रहता है वो आईएएस बनने के लिए रहता है यूपीएससी और यूपीएससी सिविल सर्विस वाला। और यूपीएससी ईएससी जो रहता है वो होता है अपना इंजीनियरिंग पोस्ट पे आईईएस बनने के लिए। आईईएस और आईएएस दोनों अलग अलग है। आईएएस मतलब इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और आईईएस मतलब इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस। तो ये दोनों अलग अलग एग्ज़ाम हैं। और सेकंड ऑप्शन जो आपका एसएससी जो एग्ज़ाम होता है, एसएसटी में टेक्निकल पोस्ट के लिए, नॉन टेक्निकल दोनों पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और थर्ड है हमारा आरआरबी में भी आप टेक्निकल नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आप बैंक के जो भी आईबीपीएस, पीओ, एसबीआई और सारे बैंक के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं वो सब आप उनका एंट्रेंस एग्ज़ाम दे सकते हैं। आप डिफेंस में जा सकते हैं सीडीएस के थ्रू। तो गवर्नमेंट जॉब में भी आपको लिए बहुत वाइड रेंज में जॉब है, आप बहुत सारे अलग अलग टाइप के जॉब कर सकते हैं और आपको बहुत सारे जॉब मिल जाएंगे। पर सबसे अच्छा है इनमें इंजीनियरिंग सर्विसेज वाला, मतलब आईईएस वाला, उसमें आपको बहुत ज़्यादा सैलरी भी मिलेगी और मतलब उसमें आपका जो सरकारी पुल बनते हैं, जो भी सरकारी बिल्डिंग्स और जो भी गवर्नमेंट से रिलेटेड कंस्ट्रक्शन वर्क में आपको जॉब मिलेगा, आपको उसमें बहुत ज़्यादा सैलरी मिलती है और नेम ऑफ फेम तो है ही। तो आप चाहे तो गवर्नमेंट जॉब भी कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब भी कर सकते हैं और चाहे तो आप स्टडी में भी जा सकते हैं। तो ये आपके ऊपर टोटली डिसाइड करना है।
पर आप अगर एमबीए कर लेंगे तो भी आप बहुत पैसे कमा सकते हैं। ये था पूरा मतलब आप क्या क्या कर सकते हैं। और आप चाहे तो अगर आपको बिजनेस करना है तो आपको मतलब जॉब आप चार पाँच साल करके आप एक बिल्डर बन सकते हैं। मतलब जो मतलब जिनको बहुत दिन से इंजीनियरिंग रहते हैं, सिविल इंजीनियर रहते हैं, तो वो कोई कोई बहुत बिल्डर बन जाते हैं, पैसे इन्वेस्ट करके पहचान बना के छोटे छोटे कंस्ट्रक्शन वर्क लेके फिर बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन वर्क लेने लगते हैं और बिल्डर बन जाते हैं। तो आप वो भी कर सकते हैं, मतलब सिविल इंजीनियरिंग के बाद बिजनेस, वो भी कंस्ट्रक्शन रिलेटेड। तो अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा हो तो इसमें सारा इन्फॉर्मेशन मिला हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया आया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. हमारे चैनल पर ऐसे एजुकेशनल वीडियो आते रहते हैं, तो एजुकेशनल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching this video.